अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel happy cooking and fun moments. आज हम मेथी के थेपले बनाएंगे गुजराती स्टाइल में, बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे ये। और इसके साथ हम एक नई चटनी बनाएंगे जो बहुत अच्छी लगती है इसके साथ। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने तीन कप गेहूं का आटा ले लिए हैं। ये हंड्रेड ग्राम्स का कप है और इसमें आधा कप हम बेसन डाल देंगे। ये डालने से हमारे थेपले बहुत अच्छे बनते हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे, डेढ़ चम्मच नमक है ये। अब इसमें एक चम्मच अब बड़ा तेल डाल दीजिए। इसमें एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट ले लीजिए और एक चम्मच अजवाइन ले लीजिए, जिसको हाथ में अच्छे से घस के डालिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, ये तेज़ वाली मिर्ची है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इसमें हम दो चम्मच दही का डालेंगे। ये डालने से हमारा आटा बहुत सॉफ्ट गूंदता है और हमारे थेपले बहुत सॉफ्ट बनेंगे। अब हमने इसमें एक जूड़ी मेथी ले ली है, जिसको हमने अच्छे से धो लिए थे और बारीक काट लिए। अब एक चम्मच इसमें हम ज़ीरा डाल देंगे, ये अक्खा ज़ीरा है, आप चाहो तो पिसा हुआ भी डाल सकते हो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम अच्छे से एक बार इसे मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। आप इसे ट्रैवलिंग के लिए भी बना सकते हो, ये दो दिन तक ख़राब नहीं होती है और टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है और बहुत हेल्दी ऑप्शन है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से आटा गूंद लेंगे। हमें एक सॉफ्ट आटा गूंदना है, इसका ज़्यादा हार्ड मत गूंदना। सॉफ्ट गूंदने से हमारी रोटी बहुत सॉफ्ट बनेगी। देखिए हमारे आटे में सब चीज़ अच्छे से मिक्स हो गई है और ये अच्छे से एक हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सी पानी डाल के मुट्ठी मारेंगे और 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे। देखिए 10 मिनट हो गया है, हमारा आटा सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच तेल डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हमने बेसन डाले हैं इसलिए थोड़ा चिपचिपा रहता है। अब आप हाथ में तेल लगा के इसके गोल गोल पेड़े बना लीजिए। आप चाहो तो जो साइज़ रखना है आप रख सकते हो, मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। ऐसे हमारे सोलह पेड़े बनकर तैयार हुए हैं। अब हम इसकी रोटी बना लेंगे। अब इसमें थोड़ा आटा लपेट लीजिए और थोड़ी थोड़ी साइड से इसे दबा लीजिए, तो इससे रोटी और पतली बनती है। अब हम इसे और आटे में लपेट के अच्छी पतली रोटी बना लेंगे। रोटी जितनी पतली रहती है उतनी टेस्टी बनती है और सॉफ्ट बनेगी। आपको अगर बेलने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप थोड़ा आटा इसे डस्ट कर लीजिए और इसकी रोटी बना लीजिए। ये बहुत हेल्दी रहती है, बहुत टेस्टी बनती है। देखिए हमारी रोटी बेल चुकी है। इसी तरह हम अपनी सारी रोटी बेल लेंगे। अब हमने एक तवा रख लिए, गैस की फ्लेम अब फास्ट रख के रोटी डाल लीजिए। अब एक साइड से हो गई है, अब हम इसे टर्न कर लेंगे। आप इसे अच्छे से सारी तरफ से सेक लीजिए। अब हम इस पर देसी घी डाल देंगे। ये डालने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। इसे अच्छे से स्प्रेड करके हम अभी टर्न कर लेंगे इसे। अब सब साइड से हम अच्छे से इसे सेक लेंगे।
ये ठंडी में बहुत अच्छी लगती है गरम गरम रोटी खाने में। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसी तरह हम अपनी सारी रोटी सेक लेंगे। देखिए हमारी सारी रोटी सेक चुकी है। अब हम इसके लिए एक चटनी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने थोड़ी कोतमीर ले ली हूँ, तीन हरी मिर्ची है और चार लहसुन है। इसे हम जार में डाल देंगे और थोड़ी खजूर ले लेंगे। इसको अच्छे से धो के इसका बीज निकाल ली थी मैंने और इसमें एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेंगे। देखिए हमने ये पीस लिए। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे और आधा चम्मच हम इसमें शक्कर डाल देंगे। इसे एक बार और पीस लेंगे हम। देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार है। ये बहुत अच्छी चटनी बनती है, तीखी मीठी चटनी है ये। ये रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है। देखिए हमारा थेपला बनकर तैयार है। आप भी इस चटनी के साथ और दही के साथ इसे सर्व कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.